लग रहा है हम लोग का कुछ काम नहीं होने वाला है देखिए एक शेर हमसे भी सुने आप कहना है कि अगर तुम धूसा रखती हो तो कंबल हम भी रखते हैं अगर तुम धूसा रखती हो तो कंबल हम भी रखते हैं और तुम्हारे याद में आखों को जल्थल हम भी रखते हैं और तुम्हारे गाओं में ये आएंगे धान कूटने जाना अगर तुम अखली रखती हो तो मूसल ये भी रखते हैं अगर तुम अखली रखती हो मूसल ये भी रखते हैं लेकिन हम धोलक वाले के लिए हमारा कहना है हमारा कहना है कि हम एहले जर्फें खाते हैं कमाई हलाल की हाँ ठीके ठीके मेरे भाई है हम एहले जर्फें खाते हैं कमाई हलाल की ना जायज अगर हो मलाई नहीं खाते और हम मर्द हैं रखते हैं बाजू पे भरोसा रे पर तेरी तरह उरत की कमाई नहीं खाते लेकिन आपने सुना था लोग चंदा करेंगे कफन के लिए हमारा कहना है कि दिल दुलहन के लिए है जावतन के लिए और हम तो मर्ते हैं सदा दोनों अंजुमन के लिए राना परताप वीर भगत सिंग से बूछिए के शहीड डरते नहीं है कभी कफन के लिए कभी कफन के लिए लेकिन तुम प्यार के हो साथ ननफरत के साथ हो ऐ हर्मूनियम वाले तुम प्यार के हो साथ, ने नफरत के साथ हो और नादान हो मासूम सी, सूरत के साथ हो इज़त जो चाहते तो मर्दों के साथ होते तुम गधे हो इस वास्ते अउरत के साथ हो क्या बात है, क्या बात है क्या बात है ये चपना रहूंगा कहते हैं कि मोम की तरह जल जाएगा मोम की तरह जल जाएगा और जल जल के पिघल पिघल जाएगा और तसके अगर बीच में ताब लेगी तो बेटा हुआ तेरा दमहे निकल जाएगा मगर मैं ये परदाश मैं ये परदाश कर नहीं सकता और सारी खुशिया मैं तुमको दे दूंगा मतरमा शर्त इतनी है मेरे पास रहो शर्त इतनी है कि तुम मेरे पास रहो लेकिन कहना है कि दिल, दिल के आइने में उतारती है, और इश्क की नब्ज को उभारती है, पहले तस्वीर तो बोलती भी ना थी, अब तो तस्वीर आख मारती है, अब तो तस्वीर आख मारती है, अब तो तस्वीर आख मारती है, लेकिन कहना है जो हसीनों पे ध्यान ड़क तो दिल वो अपना जवान रखते हैं और ये तो बच्चे है घुस जाएंगे खोल के क्यों तो कान रखते हैं अगर वो सीने में अपने तुफान रखते हैं तो हम भी अपनी हतेली पे जान रखते हैं और इनके बच्चे पतंगों से खेलते होंगे हमारे बच्चे लड़ाकू भी मान डगते हैं लेकिन कहते हैं जिन्दगी है मौज में तो भारती हो जा फौज में ले ले देखो बेटा देख ले एकी लाएं भाईया धोलक वाले और हर्मूनियम वाले दोनों को हम कह रहे हैं के जिन्दगी है मौज में तो भारती हो जा फौज में अजब गिरेगा बम का गोला तक कूद जाना बढ़का हौज में कूद जाना हौज में लेकिन फौज की सिपाही से नहीं तरह टकराओ तुम और बम का ये गोला देखा के मुझको न धंकाओ तुम कूदने के वास्ते हर वक्त मैं तैयार हूँ और खोल करके पहले होज अपना दिखलाओ तुम अगर ये भाई कहना है कि जग मेर उस्वा करा के छोड़ूगा जग मेर उस्वा करा के छोड़ूगा और तुझके अपना बना के छोड़ूगा पढ़ गया तुझो मेरे चक्कर में ये बागया वाले तो तेरी भाउए बना के छोड़ूगा वालेकिन मैं घाट घाट का पानी पिला के छोड़ूगा घाट घाट का पानी पिला के छोड़ूगा और तेरे दिमाग का चूला हीला के छोड़ूंगा और हमारे कवाल साहब से मत लजना वरना मैं तेरा थूद ना भूला के छोड़ूंगा फिर आपने सुना उनसे लबों को खोल देती तो मैं रस नी चोड़ लेता बोलिए बगल में ही बैठे हैं और लेडिस के साथ है वो और बात भी ऐसी बोल रहे है रस नी चोड़ ले की रस नी चोड़ रहे है भाईया ऐसा नहीं करना चाहिए तो हम लोग क्या करेंगे फिर जब रस वही नी चोड़ लेंगे तो उनके लिए एक शेर है कहना है ये सब के दूलारे हैं खोड़ा खैर करे कैदे हैं ये सब के दूलारे हैं खोड़ा खैर करे सब के दूलारे हैं खोड़ा खैर करे और मेरी आँखों के प्यारे हैं खोड़ा खैर करे भाईया ये कमारे हैं कोई बात नहीं इनके अब बाबी कमारे हैं, खोदा खेर करें, फिर आपने सुना था कि अंग्रेजी दवा रेक्शन कर जाएगा, तो हम लोग का इंजेक्शन भी है, देखिए, रेक्शन के साथ इंजेक्शन भी जरूरी है, ऐसी ऐसी बात नहीं होनी चाहिए, कहना है के जिन्दगी पाए माल कर दूँगा, जिन्दगी पाए माल कर दूँगा, और तेरा जीना महाल कर दूँगा, और मेरे कव्वाल साहब से ज्यादा उल्जोगी तो गाल मलमल के लाल कर दूँगा, हैं इत्र देखिए सीमा जी कि तुमारे हुसल की डालीू जिंजोर डालेंगे बाप्डा दबा के फ़लों को को निचोड डालेंगे दबा दबा के फलो को निचोड डालेंगे बचाओ लंका सुनो ए आतंग वादियो बजाओ लंका बजाओ बचाओ बचाओ लंका जवानी की वर्ना यहां के लड़के लपक लपक के तेरी तोड फोड डालेंगे लपक लपक के तरी तोड फोड डालेंगे वा हमारे बेचैन चच्चा लग रहा है बेचैनी ज्यादा है उनको अरे मेरे रीवा के हैं भाई रीवा वाले चच्चा कहना है के मैंने कहा के कौन है उसने कहा के हूर हूँ मैंने कहा कौन है उसने कहा मैं हूर हूँ तो मैंने कहा देखू जरा उसने कहा मजबूर हूँ मैंने कहा देखू जरा उसने कहा मजबूर हूँ तो मैंने कहा मजबूरी क्या उसने कहा पर्दा मेरा मैंने कहा पर्दा हटा उसने कहा पैसा देखा मैंने कहा पड़दा हटा उसने कहा पैसा देखा मैंने कहा पैसे नहीं उसने कहा ऐसे नहीं मैंने कहा पैसे नहीं उसने कहा कि ऐसे नहीं मैंने कहा क्या रेथ है उसने कहा हंड रेथ है मैंने कहा क्या रेथ है उसने कहा हंड रेथ है मैंने कहा कुछ कम करो उसने कहा तव दम धरो मैंने कहा कुछ कम करो उसने कहा तव दम धरो मैंने कहा बड़ी अच्छी है ये तो उस बाजे वाले ने कहा बच्ची है ये मैंने कहा बड़ी अच्छी है ये उसने कहा बच्ची है ये मैंने कहा के भाया बड़ी सीधी है ये उसने का हट बड़ी छोटकी दीदी है ये क्या बात है विजय भाई ये तुमारे पीछे पड़ गए